दोस्तु हमारे चैनल घरेलू नस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें दोस्तु लहसुन का सेवन स्वाफ्स्ते के लिए काफी फाइदे मन माना चाता है क्योंकि लहसुन ओसदिय गुणों से भरपूर होता है लहसुन का सेवन करने से कई बिमारिया दूर होती हैं क्योंकि लहसुन में विटामिन B, विटामिन C, सेलेनियम, मैगनीज और केलसम जैसे तत्तु पाई जाते हैं साथी लहसुन में एंटी ओक्सिडेंट, एंटी फंगल और एंटी वारल गुन भी मोजूद होते हैं जो स्वाफ्स्ते के लिहास से काफी लाबदायक सभित होते हैं लेकिन लहसुन का सेवन भी अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए क्योंकि अधिक मात्रा में सेवन करने से स्वाफ्स्ते को नुकसान पहुँच सकता हैं आईए जानते हैं लहसुन के क्या-क्या फाइदे और नुकसान होते हैं दोस्तों आईए जानते हैं लहसुन के उप्योग के बारे में खाली पेट कच्चे लहसुन का गुन-गुने पाने के साथ सेवन किया जा सकता है जो कई बिमारियों में लापदायक साबित होता है लहसुन का उपयोग सबजी बनाने में किया जाता है लहसुन की कलियों को घी में भून कर भी खाया जा सकता है लहसुन की कलियों को सरसो के तेल में गरम करके जोडों के दर्द में लगाया जा सकता है लहसुन और मिर्च की चटनी बना कर खाया जा सकता है आईए जानते हैं लहसुन खाने के फायदों के बारे में नमबर एक, आज कल जादतर लोग बढ़ते मोटापे से परेसान है लेकिन अगर आप रोजाना सुबह खाले पेट लहसुन का सेवन करते हैं तो इसे वजन आसानी से कंट्रोल होता है नमबर दो, सरीर में बढ़ता कोलेस्ट्रोल हार्ट की बिमारी का सबसे बड़ा कारन होता है लेकिन अगर आप रोजाना सुबह खाली पेट गुन गुने पानी के साथ लहसुन का सेवन करते हैं तो इससे सरीर में बढ़े कोलेस्ट्रोल का इस्तर कम होता है नमबर तीन जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेसर की सिकायत होती है उनको रोजाना लहसुन का सेवन करना चाहिए क्योंकि लहसुन खाने से ब्लड प्रेसर कंट्रोल होता है नमबर चार लहसुन का सेवन डाइबिटीज के मरीजों के लिए भी काफी फायदिमन माना जाता हैं क्योंकि लहसुन में एंटी डाइबिटिक गुण पाए जाते हैं जो बलड सुगर लेवल को नियंतरीत रखने में मददगार साबित होते हैं 5. सर्दी जुखाम की सिकायत होने पर भी लहसुन का सेवन काफी फायदिमन माना जाता हैं क्योंकि लहसुन में एंटी वायरल और एंटी माइक्रोबियल परभाव पाया जाता हैं जो सर्दी जुखाम से राहत दिलाता हैं 6. लहसुन का सेवन कैंसर के खत्रे को कम करने में काफी मददगार साबित होता हैं क्योंकि लहसुन में एंटी कैंसर गुण पाय जाते हैं जो कैंसर के जोखिम को कम करने में मददगार साबित होते हैं नमबर 7, जोडों के दर्द की सिकायत होने पर लहसुन काफी फायदिमन माना जाता है क्योंकि लहसुन में Anti Inflametry परभाव होते हैं जो दर्द को कम करने में मददगार साबित होते हैं नमबर 8, लहसुन का सेवन करने से रोग परती रोधक छमता मजबूत होती हैं जिससे आप कई बिमारियों के सिकार होने से काफी हद तक बच सकते हैं दोस्तो आईए जानते हैं लहसुन खाने के नुकसान के बारे में नमबर एक, लहसुन से कई लोगों को एलर्जी होती हैं ऐसे में इसका सेवन करने से इसकीन और स्वाच्ते समंदी समस्या हो सकती हैं नमबर दो, लहसुन का अधिक मात्रा में सेवन करने से पेट समंदी समस्या हो सकती हैं नमबर तीन, लहसुन का सेवन करने से मो या सरीर से दुरगंद आने की समस्या हो सकती हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें